तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ठंडी ठंडी और मीठी मीठी gajar ki kheer की रेसिपी। तो इसे गाढ़ी और मलाईदार कैसे बनाते हैं वही आज इस वीडियो में आप देखने वाले हैं। तो इस स्वादिष्ट और मज़ेदार खीर बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 1 लीटर फुल क्रीम दूध कढ़ाई के अंदर डाल दिया है। कढ़ाई को मैंने गैस ऑन करके इसके ऊपर रख दिया है। तो इस कच्चे दूध को हाई फ्लेम पे हम एक उफान आने तक पकाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं दूध ऊपर आने लगा, यानी कि दूध में उफान आने लगा है। दूध नीचे ना गिरे इसलिए मैं अभी गैस की फ्लेम स्लो कर दूंगी। तो यहाँ पे मैंने दूध को 2 मिनट तक पका लिया है। उसके बाद ही इसके अंदर मैं डालने वाली हूँ खीर को गाढ़ा करने के लिए 1/4 कप भिगोए हुए बासमती चावल। तो बासमती चावल को इस तरह से क्रश कर लूँगी। आप चाहे तो ग्राइंडर जार के अंदर डाल के इसे दरदरा पीस के भी उबलते हुए दूध के अंदर डाल सकते हैं। अगर आपके पास बासमती चावल नहीं है तो आप इसकी जगह पे जो डेली हम प्लेन राइस खाने के लिए पकाते हैं वो भी आप भिगोकर दूध के अंदर मिला के गाढ़ी खीर बना सकते हैं। तो भिगोए हुए चावल दूध में डालने के बाद इसे मैंने स्लो फ्लेम पे 15 मिनट तक पका लिया है, चावल नरम होने तक। तो चावल पकने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा केसर, 1 पिंच केसर डाल देंगे खुशबू के लिए और फ्लेवर के लिए मिला देंगे। साथ ही साथ डालेंगे आधा कप चीनी। जितना आप मीठा खाना पसंद करते हैं उसके हिसाब से चीनी इसके अंदर कम ज़्यादा आप डाल सकते हैं। तो अब मैं इसके अंदर डालूंगी रेसिपी का मेन हीरो, मतलब मेन इंग्रेडिएंट, ये 2 कप किसा हुआ गाजर। अगर आपको ये खीर कम समय में पकाना है, मतलब जल्दी में पकाना है, जब हम दूध के अंदर चावल डालते हैं तो चावल के साथ ही साथ आपको गाजर भी डाल देना है दूध के अंदर और दोनों को साथ में पकाकर भी खीर कम समय में आप बना सकते हैं। तो किसा हुआ गाजर इसके अंदर डालने के बाद इसे मैंने 15 मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पे पका लिया है गाढ़ा होने तक। लास्ट में हम इसके अंदर डालेंगे 2 पिंच दरदरी कुटी हुई हरी इलायची का पाउडर। साथ ही साथ डालेंगे खीर को क्रीमी बनाने के लिए अमूल का फ्रेश क्रीम। अगर आपके पास अमूल का फ्रेश क्रीम नहीं है तो आप दूध की मलाई भी डाल सकते हैं, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो खीर के अंदर हरी इलायची और फ्रेश क्रीम डालने के बाद इसे मैंने मीडियम फ्लेम पे 2 मिनट तक पकाने के बाद सर्विंग बोल के अंदर निकाल लिया है। हाँ, और एक बात, अगर आपको बेस्ट क्वालिटी की नॉन स्टिकी कढ़ाई ख़रीदना है तो ये जो कढ़ाई है ना, पर्सनली मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। तो इस कढ़ाई की सारी डिटेल्स के साथ मैंने वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड किया है, आप चाहे तो कढ़ाई का रिव्यू जाके आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो खीर है ना, गर्मा गर्म आप चाहे तो इंस्टेंट खा सकते हैं। अगर आप इसे फ्रिज में ठंडा करके खाते हैं ना तो इसका स्वाद दुगना हो जाता है। तो देखिए इसके ऊपर मैंने कटे हुए पिस्ता और बादाम से थोड़ा सा गार्निश कर लिया है ताकि जो खीर है दिखने में और भी मज़ेदार दिखे, जैसा आप देख ही सकते हैं।
आपको जब भी कुछ मीठा और खीर खाने की इच्छा है तब आप ये खीर ज़रूर बना के देखें, खा के देखें, बहुत ही मज़ेदार लगती है खाने में। अगर आपको ये मेरी आज की खीर की रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक करें। आप चाहे तो इस रेसिपी की वीडियो को आपके फैमिली के साथ, फ्रेंड के साथ शेयर भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं हम एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय। और ये पूरा वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।